हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है बहुत ही स्पेशल एंड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है। इनफैक्ट आप पिछले कई समय से इस सेशन के लिए वेट कर रहे हैं और कंटिन्यूसली मुझसे बोलते थे कि सर 23-24 के लिए आप अलग से एक प्लान बनाइए या एक स्पेशल सेशन लीजिए। तो आज का जो मेरा सेशन है वो 23-24 स्टूडेंट के लिए कंप्लीट रोड मैप प्लान है। आप चाहे सेल्फ स्टडी करें, चाहे ऑनलाइन स्टडी करें, चाहे टेस्ट सीरीज करें ज्वाइन या क्लासरूम प्रोग्राम, ये पूरा सेशन मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। कंप्लीट सिलेबस किस ढंग से पढ़ना है, कितने सिलेबस को कब कवर करना है, तो ये सेशन आपके लिए बहुत हेल्प करने वाला है। बट एक चीज याद रखिएगा, मैं अक्सर ये देखता हूं कि जो मैं सेशन में बातें बताता हूं वही चीज जब मुझसे कमेंट में पूछी जाती है तो मुझे समझ में आता है कि आपने इस सेशन को ध्यान से नहीं सुना। तो आप अगर इस सेशन को एंड तक कंप्लीटली ध्यान से सुन लेंगे तो मैं श्योर हूं कि आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा। फिर भी कोई डाउट रहे तो आप कमेंट में भेजिए, पर वो मत भेजिए जो मैंने सेशन में ऑलरेडी कवर किया, क्योंकि अक्सर ये डाउट होता है कि सर अगर हम सेल्फ स्टडी करेंगे तो हमारा होगा कि नहीं, कौन सी बुक्स अच्छी हैं, हमें कितने घंटे पढ़ना चाहिए, मैथ्स के बेसिक टॉपिक्स अगर वीक हैं या मैथ्स इलेवेंथ ट्वेल्थ में नहीं है तो हमें क्या करना चाहिए। ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है। सर NIMCET के अलावा और कौन-कौन से एग्जाम होते हैं, कितने घंटे पढ़ाई करना चाहिए, लेवल क्या होता है, ये एक कॉमन चीज है जो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। 2022 का पेपर हो चुका है और 22 के पेपर के बाद एक चीज कई बच्चों ने रियलाइज की कि काश हम समय रहते हुए अपने आप को पढ़ाई कर लेते, एक्शन ले लेते तो फायदा होता। तो मैं आप सबको यही बोलूंगा कि अगर कोई भी चीज के लिए सफलता पानी है तो एक सही समय पे अगर हम स्टार्ट करते हैं तो सफलता मिलने के चांस कई गुना बढ़ जाते हैं। अगर अभी हम देखें तो आज Impetus Gurukul में 23, 24 और 25 के बैच ऑलरेडी स्टार्ट हैं। इनफैक्ट 23 के लिए एक साल पहले से स्टार्ट हुआ बैच है और आज उसमें लगभग 700 क्लास हो चुकी हैं। जितनी क्लास इम्पीटस एक एकेडमिक सेशन में या एक बैच में करवाता है उतनी क्लास नॉर्मली 2-3 साल में भी लोग कवर नहीं कर सकते, इतना डिटेल में पढ़ाया जाता है। यानी एक तरफ वो बच्चे हैं जो ऑलरेडी एक्शन लेके पढ़ाई कर रहे हैं और कई बार हम लेट हो जाते हैं पर अभी भी टाइम नहीं गया। अगर आप 23 में एग्जाम देने वाले हैं, अभी भी टाइम है, अभी भी आपने राइट एक्शन ले लिया तो बहुत कुछ होता है। क्या होता है कि कई बार हम इतनी लेट जागते हैं या इतनी देर से सोचते हैं कि फिर हमारे पास टाइम ही नहीं बचता। फिर हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है, या तो हम ड्रॉप लें या फिर हम कंप्रोमाइज करें। मेरा एक मानना है कि जीवन में कई बार समझौते करना बहुत भारी पड़ जाते हैं। कभी भी लाइफ का वो समय मत बचाइए जो आपके अगले 50 साल को बनाने वाला। मैं हमेशा क्लियर होता हूं इस बात पे कि अगर आपके जीवन के 1-2 साल देने से अगले 50 साल अच्छे होने वाले हैं तो इस समय को मत देखिए, ये बहुत छोटा टाइम है। नेक्स्ट 50 ईयर इक्वल टू 2 ईयर नहीं हो सकते, तो आप दे दीजिए, तो कंप्रोमाइज मत करिए। तो मेरे रोड मैप प्लान को आप ध्यान से समझिए और आप फिर जिस भी तरीके से पढ़ाई करें एक्शन लीजिए। Impetus Gurukul ऑलवेज हर तरह के बच्चों को सपोर्ट करता है, चाहे वो सेल्फ स्टडी हो, चाहे टेस्ट सीरीज हो, चाहे ऑनलाइन हो या क्लासरूम प्रोग्राम। अगर आप Impetus Gurukul से जुड़े हुए हैं तो आपको एक एक इंफॉर्मेशन भी सही मिलेगी, सारे नोटिफिकेशन भी, और जो बातें मैं बताऊंगा उन बातों को अगर आपने फॉलो किया तो आपको एक अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। जैसे अभी पेपर हुआ तो सबसे पहले जब मेरे पास फोन आया बच्चों का तो यही था कि सर जैसा आपने कहा था उसको फॉलो किया और वो चीजें हमें मिली पेपर में, पेपर के क्वेश्चन भी वही थे जो कुछ पढ़ाया गया था सब कुछ। तो बड़ी खुशी होती है सुन के, यही बात मैं आपके साथ बोलूंगा। तो अब मैं ये सेशन स्टार्ट कर रहा हूं वन बाय वन, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें मैंने कवर की है, उनको आप सुनते चलिए और समझते चलिए। सबसे पहले क्वेश्चन आता है how to how can I crack NIMCET, है ना, हाउ टू प्रिपेयर NIMCET. अब NIMCET और NIMCET के अलावा कुछ और भी एग्जाम है जिनको मैं बोलूंगा आपको करना है प्रिपेयर, जैसे सीयूटी एक अच्छा एग्जाम हो गया जिसके थ्रू बीएचयू या जेएनयू या जामिया का अलग से एग्जाम होता है या फिर डीयू का, ऐसे कई सारे एग्जाम है। तो किसी भी एग्जाम के लिए जब हम बोलते हैं how can I crack NIMCET, तो सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, नो द सिलेबस। सबसे पहले हमें सही सिलेबस पता होना चाहिए before starting the preparation of NIMCET and any other MCA entrance exam. यानी जिस एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिस जंग में आप लड़ने जा रहे हैं, अगर आपको वहां के इन आउट नहीं पता तो कैसे जीतोगे। तो सबसे पहला पॉइंट आता है कि हमें यह पता होना चाहिए कि हम अपने सिलेबस को जानें। दूसरा एडवाइस, एडवाइस मैं करूंगा कि चेक सिलेबस थॉरोली, यानी आप अपने सिलेबस को बहुत अच्छे से देखें। फिर understand the exam pattern, exam pattern क्या है बहुत अच्छे से समझें, सब्जेक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन किस ढंग से किया है, राइट बुक क्या है, टाइम टेबल क्या है और मॉक पेपर आप कैसे सॉल्व कर रहे हैं। यानी ये कुछ बेसिक्स आइडिया हैं जो मैं आपको दे रहा हूं और आप इस सेशन को अपने डाउनलोड करके रखिए, बीच बीच में जब भी लगे देखिए। मैं श्योर हूं कि अगर आपने इस सेशन को पूरा सुना और फॉलो किया तो नेक्स्ट ईयर आप बोलेंगे कि सर एक सेशन ने मेरी इंटायर लाइफ चेंज कर दी। पर आप फॉलो भी करें। दूसरा, कई लोगों को फॉलो मत करें, आप मुझे करते हैं तो मुझे करें, किसी और को करते हैं किसी और को करें, पर ज्यादा फॉलो करने से भी कई बार हम कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि हर एक टीचर का, हर एक इंस्टीट्यूट का अपना एक तरीका होता है और उसको फॉलो करें तो अच्छा होगा। तो सबसे पहले कुछ बेसिक चीज है कि अगर हम किसी एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो हमें उस सिलेबस का बारे में पता होना चाहिए, लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्या है, यानी एक थोरो नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद हम प्रिपरेशन करेंगे तो कभी भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। How to crack the NIMCET exam in the first attempt. और याद रखिए मैं NIMCET यहां इसलिए लिख रहा हूं, जैसे अगर कोई बच्चा आईआईटी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है तो स्टेट लेवल का कोई भी इंजीनियरिंग एग्जाम वो बिना एक्स्ट्रा एफर्ट के लगा सकता है। क्या होगा, 10 से 20% सिलेबस में वेरिएशन होगा, पर क्योंकि हमने आईआईटी लेवल की प्रिपरेशन की है तो हम कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। सेम थिंग कि अगर आप NIMCET की प्रिपरेशन अच्छे से कर रहे हैं तो फिर आप सीयूटी हो, चाहे फिर डीयू हो, चाहे फिर वो जामिया हो, चाहे वो एग्जाम महाराष्ट्र सीईटी हो, कोई भी एग्जाम हो, आप इजीली उसको क्रैक कर सकते हैं। तो आप फर्स्ट अटेम्प्ट में कैसे क्रैक करें, इन बातों को मैं बोलूंगा, आप थोड़ा सा नोट डाउन करते चलिए जिससे आपको हेल्प मिले। तो सबसे पहली बात आती है कि जैसे ही हम किसी एग्जाम के बारे में सोचते हैं तो क्या-क्या चीजें मैं इसमें डिस्कस करने वाला हूं वो बताता हूं कि how to crack NIMCET in first attempt, what is NIMCET exam, eligibility क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है, एग्जाम सिलेबस क्या है, विच बुक जिससे स्टडी करें। कई बच्चे बहुत पूछते हैं कि सर एनसीईआरटी की बुक हेल्प करेगी कि नहीं, कितने घंटे पढ़ना चाहिए, है ना, और हमारा मास्टर प्लान क्या है। ये ही आपके क्वेश्चन है और इस सेशन में मैंने कवर किया। ये सारे वो चीजें ली हैं जो मेरे पास फोन आते हैं, जो मैसेज आते हैं, उन सबको कंपाइल करके मैं ये सेशन बना रहा हूं। तो मैं बिल्कुल श्योर हूं कि आपको सेशन काफी हेल्प करेगा। अब बात करते हैं सबसे पहले कि अगर आपको एग्जाम क्रैक करना है तो आप इनमें से कोई एक चीज सोचेंगे। एक कि मैं खुद ही स्टडी करता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप क्रैक कर सकते हैं। एक, मैं ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर लेता हूं क्योंकि घर से दूर जाना पॉसिबल नहीं है और रेगुलरिटी के लिए। एक कि मैं सेल्फ स्टडी कर रहा हूं, साथ में एक टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेता हूं जिससे मैं असेसमेंट कर सकूं। और एक कि मैं क्लासरूम प्रोग्राम जाके ज्वाइन कर लेता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, मैं बिल्कुल श्योर हूं। देखिए हर साल ऐसे कई सारे बच्चे हैं जो Impetus Gurukul के सेल्फ स्टडी से, मतलब यूट्यूब और मैजिकल कोर्स की हेल्प से निकालते हैं <coughs> एग्जाम। कुछ ऐसे होते हैं जो टेस्ट सीरीज से, कुछ बच्चे ऑनलाइन से। आज highest number of selections India में अगर हो रहे हैं तो Impetus Gurukul से हो रहे हैं पिछले दो तीन साल से, और हर बच्चे का मैं रिजल्ट देता हूं, ऐसे नंबर्स की बात नहीं करता। तो इन चीजों को समझिए कि हम इसमें से क्या करने वाले हैं। आप में से बहुत लोग सोचते हैं सेल्फ स्टडी और फिर आपको लगता है कि पता नहीं क्या होगा क्या नहीं। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो किन बातों को पॉइंट आउट करना है, क्या ध्यान रखना है वो बताऊंगा। ऑनलाइन क्लास के क्या क्या बेनिफिट हो सकते हैं, टेस्ट सीरीज के क्या क्या बेनिफिट हो सकते हैं और क्लासरूम के क्या क्या बेनिफिट होते हैं ये भी बताऊंगा। और मैंने कुछ एग्जाम्स लिखे हैं like NIMCET, DU, CUT, Jamia, Maharashtra and etcetera. इन सभी एग्जाम्स के लिए हम फोकस करेंगे। तो अब मैं बात करता हूं कि अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो आपको सबसे ज्यादा क्या ध्यान रखना है। Self discipline and strong commitment. होता यह है, जैसे इस साल अभी एग्जाम हुआ और हर साल मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो सेल्फ स्टडी करते हैं पर ना तो वो टाइम पे सिलेबस खत्म करते हैं, ना ही वो अपना असेसमेंट करते हैं। एंड then जब वो मुझसे बात करते हैं, जैसे कल से लेके आज तक मैं अगर मैं बात करूं या अभी जैसे एग्जाम हुआ, मेरे पास ऐसे कई बच्चों के फोन आए कि सर हमने सेल्फ स्टडी की थी पर वो डिसिप्लिन मेंटेन हुआ, हम ड्रॉप लेना चाहते हैं। मैं आप सबको ये बोलूंगा कि आप अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं आपका होगा, बट आपको ये चेक करना ही पड़ेगा कि आप four to six hour regularly study कर रहे हैं कि नहीं। नंबर वन, कम से कम फोर टू सिक्स आवर की आपकी स्टडी हो रही कि नहीं, पहली चीज। और हर टॉपिक को बराबर टाइम दे रहे हैं कि नहीं। जैसे कुछ बच्चे बताते हैं सर हमने तीन महीने में अलजेब्रा खत्म की, नो। या हमने दो महीने क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ा या तीन महीने ट्रिग्नोमेट्री, नो। एक प्रॉपर आपको मैनेज करना पड़ेगा कि आप मैथ्स, रीजनिंग, कंप्यूटर को किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करें, कितना टाइम दें और कैसे असिस्ट करें। तो आप सेल्फ स्टडी में मिनिमम फोर टू सिक्स आवर अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो आप कंटिन्यू रखिए, नहीं तो इमीडिएटली एक्शन लेके ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि एक बार समय निकल जाता है ना तो कवर करना बेटा बहुत मुश्किल होता है। ये असेसमेंट आपको करना है। दूसरा, अगर आप चार से छह घंटे पढ़ रहे हैं तो भी एक चीज जरूर करिए कि टेस्टिंग जरूर करिए, क्योंकि आपको टेस्ट सीरीज के साथ ये फायदा होगा कि आप अपना असेसमेंट कर पाएंगे और उससे आप इंप्रूवमेंट कर पाएंगे। अगर हम अभी बात करें 22 NIMCET पेपर की, तो completely paper NIMCET mock paper से था। आप जिस भी बच्चे से पूछेंगे, आज इंडिया में हर जगह Impetus Gurukul वाले बच्चे मिल जाएंगे, वो खुद ही बताएंगे कि सारा मटेरियल से था, कुछ अलग नहीं आया। अब क्या फायदा होगा आपको, जैसे मैं अगर अपनी टेस्ट सीरीज की बात करूं तो हम लोग टेस्ट सीरीज में दो चीजें करते हैं। एक कंप्लीट स्टडी मटेरियल देते हैं, मास्टर प्लान वीक का देते हैं कि क्या पढ़ना है, और उसी वीक में उसका टेस्ट होता है और उस ढंग से क्यूमुलेटिव टेस्ट होते होते बढ़ते जाते हैं। तो अगर आप सेल्फ स्टडी के साथ अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो मैं बोलूंगा self study with test series का कॉम्बिनेशन रखिए। अगर आपने ये कर लिया तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगी, और इनके बीच में अगर आपकी पटरी उतर रही होगी तो संभालने के लिए रहेगा, क्योंकि टेस्ट सीरीज में आपको test paper, study material, weekly master plan क्या पढ़ना है और टेस्ट पेपर के लाइव एनालिसिस मिलते हैं। आप लोग कनेक्ट होते हैं, कहीं कोई डिफिकल्टी आ रही है हम एक्शन लेके उसको इंप्रूव कर सकते हैं। ऐसा ना हो कि हम इतने लेट हो जाएं कि हम समझ ही ना पाए। तो ये मेरा कहना है। तो अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो सेल्फ स्टडी के साथ आप लोग टेस्ट सीरीज के साथ कॉम्बिनेशन बनाइए, बराबर से पढ़ाई करिए। जैसे अभी हम लोग एक नया बैच फिफ्थ जुलाई से कर रहे हैं तो उस बैच की टेस्ट सीरीज भी नहीं होगी, आप उसको फॉलो करने लगे, बट ईमानदारी से, क्योंकि आपने अगर समय लेते एक्शन नहीं लिया तो दिक्कत होगी। दूसरा, अगर आपका सेल्फ स्टडी में कमिटमेंट नहीं आ रहा है, आपको घर से यहां आने की जरूरत नहीं है। फिफ्थ जुलाई का जो बैच है वो ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर लीजिए। बस ऑनलाइन क्लासेस में आपको रोज क्लासेस मिलेंगी और वही क्लास मिलेगी जो यहां हो रही है, और फिर उसके वीकली टेस्ट और उसकी एनालिसिस क्लास। इस ढंग से आपका एक रेगुलर रूटीन सेट हो जाएगा, क्योंकि three to four hour Impetus की क्लास के अलावा आपको जब पढ़ाया जाएगा तो आप कम से कम उसके लिए छह से आठ घंटे पढ़ाई भी करेंगे। तो एक पैटर्न आपको मिल जाएगा, आप उस पैटर्न को जब फॉलो करने लगेंगे तो अपने आप कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा। फोर्थ बात, और ऑनलाइन क्लास में टेस्ट सीरीज जुड़ी। फोर्थ बात आती है कि अगर हम डिसिप्लिन हो ही नहीं पाते, मान लो मैं डिसिप्लिन ही नहीं हूं, घर पे ऑनलाइन क्लास देखी नहीं देखी, सेल्फ स्टडी की नहीं की, मैं कहूंगा क्लासरूम आ जाओ, बेस्ट है, क्योंकि आज यहां पर हर जगह के इंडिया के बच्चे हैं। सीधे बैग लेके आइए, आते ही बॉयज या गर्ल्स जो भी हैं तुरंत हॉस्टल हो जाएगा, हॉस्टल के टाइप्स हैं, आपको दस मिनट बाद हॉस्टल मिल जाएगा और मॉर्निंग एट ओ क्लॉक से रात को आठ बजे तक आराम से इम्पीटस में पढ़िए, क्लासेज अटेंड करिए, सेल्फ स्टडी करिए, अपने आप सारी चीजें फॉलो हो जाएंगी। पर कम से कम कोई एक एक्शन जरूर लीजिए। अगर आपने एक्शन नहीं लिया तो रिजल्ट नहीं मिलेगा। याद रखिए, अगर आप सपना बड़ा देखते हैं, करियर कुछ करना चाहते हैं, आज एमसीए की बहुत डिमांड है, कंप्यूटर फील्ड की बहुत डिमांड है, अच्छे जॉब मिल रहे हैं, बहुत अच्छे प्लेसमेंट हो रहे हैं, तीस तीस चालीस चालीस लाख तक पैकेज आ रहे हैं, पर अगर समय रहते हुए एक्शन नहीं लेंगे तो कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। एमसीए करना टफ नहीं है, पर अच्छे कॉलेज से एमसीए करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप इनमें से कोई ना कोई एक एक्शन बेटा तुरंत ही लीजिए, तुरंत ही।
कि मुझे ये करना है। और मैं तो सबसे अच्छा हर बच्चे को बोलता हूं कि आप जैसे अभी फिफ्थ जुलाई से बैच है, आप ये सेशन सुनने के बाद पंद्रह दिन ये अपने आप को असेट कर रहे हैं, अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं कि मैं रोज पांच से छह घंटे पढ़ रहा हूं कि नहीं, और मैं प्रॉपरली अभी मैं बताऊंगा कितना सिलेबस को कितना करना है, कैसे करना है, कितने बेसिक से जाना है। अगर मैं ये कर रहा हूं तो बिल्कुल मैं कहूंगा सेल्फ स्टडी करते रहिए। नहीं कर रहा हूं, ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करिए, घर पर रह के आप अपनी पढ़ाई करिए। नहीं हो रहा, आप क्लासरूम प्रोग्राम में आ जाइए, पर एक्शन लीजिए। देखिए दिन पर दिन कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, और जब कंपटीशन बढ़ता जाता है तो अगर हमने समय लेते हुए एक्शन नहीं लिया होता तो फिर हमारे को बाद में बहुत पछताना पड़ता है या कंप्रोमाइज करना पड़ता है कि सर ये प्राइवेट कॉलेज कैसा, ये ये बिल्कुल ना पूछें। आज समय है, आज समय है, आप सही एक्शन लेके तेईस या चौबीस वाले बच्चे, इवन पच्चीस वाले बच्चों के लिए भी बैच ओपन हो गया। सोचिए कि इम्पीटस में पच्चीस के लिए भी बच्चों ने रजिस्ट्रेशन चालू कर दिया है। तो एक तरफ अवेयरनेस ये है, और एक बार कई बार हम लेट हो जाते हैं, तो ऐसा ना करें। अब बात आती है कि हम इन एग्जाम्स को कैसे करें। कुछ स्टेप है, बेसिक स्टेप्स, एक डायग्राम बना है, नो द एग्जाम, मतलब पहले एग्जाम के बारे में जानिए। एग्जाम के बाद आप सबसे पहले बिल्ड योर बेसिक। सबसे मेजर मिस्टेक मैंने देखी है कि लोग बेसिक्स पे काम ही नहीं करते। सर NIMCET का लेवल आईआईटी वाला आता है, आईआईटी के कर लें, बेसिक आता नहीं, आईआईटी के क्वेश्चन कैसे बनेंगे। Be careful, be honest, be discipline. तो सबसे पहले build your basic, revise evaluate yourself timely, मतलब आप जो पढ़ रहे हैं उसको रिवाइज करिए, इवैल्यूएट करिए, यानी टेस्टिंग के थ्रू जानिए कि आप एक्चुअल में कहां स्टैंड कर रहे हैं। ओके, स्टॉप ओवर थिंकिंग, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। कई लोग पेपर तक बिगाड़ देते हैं ओवर थिंकिंग के वजह से। ओवर थिंकिंग मतलब होता है या तो हम ज्यादा सोचते हैं या हम कम सोचते हैं, मतलब मेरा होगा कि नहीं, क्या होगा, ओवर एक्सपेक्टेशन। देखिए कभी भी याद रखिए, ओवर एक्सपेक्टेशन ही हमें प्रॉब्लम में डालता है। अगर आपने मेहनत साठ परसेंट की की तो साठ परसेंट या उससे कम आएंगे, और सौ परसेंट की की तो सौ परसेंट या उससे कम आएंगे। ऐसा नहीं हो सकता दस परसेंट मेहनत करके आप पचास परसेंट की उम्मीद करो। Stop over thinking, over thinking stop करना आसान है, बस ओवर एक्सपेक्टेशन करना बंद करना पड़ेगा आपको, और कॉन्फिडेंस के साथ अपनी प्रिपरेशन करिए, देखिएगा आपको उसके रिजल्ट दिखेंगे। अब बात करते हैं वन बाय वन कि हमें क्या करना है। नो द एग्जाम. जैसे ही एग्जाम की बात आती है, मैंने देखा जब मेरे पास बच्चे आते हैं तो कई बच्चे बोलते हैं, मैं बोलता हूं कि आप ये बताओ फाइनल ईयर के बाद क्यों आए, आपने फर्स्ट ईयर से क्यों नहीं सोचा? सर पता ही नहीं था एग्जाम के बारे में। मैं बोलता हूं पता नहीं था मतलब ये तो बड़ी अजीब बात है, ये बहुत ही कॉमन है, आप भी सुन के हो सकता है सुने, पता ही नहीं था सर एग्जाम के बारे में। मैंने पूछा कौन सा फोन यूज करते हो, बोले स्मार्ट। स्मार्टफोन का नाइंटी परसेंट लोग कोई स्मार्ट यूज नहीं करते। अरे एक बार लिखते कि मैं ग्रेजुएशन के बाद क्या करूं या एमसीए के लिए कौन सा अच्छा एग्जाम है, तुरंत आ जाता, पर ऐसा करते ही नहीं। तो सबसे, और करते भी है तो अनऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं। तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखना है, सिलेबस देखना या NIMCET जरूर लिखा है पर सारे एग्जाम्स के लिए, और name of the other MC entrance exam जो मैंने अभी बताया, difficulty level, previous year cut off और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। क्योंकि आप जैसे मान लीजिए आपने सोचा कि मुझे NIMCET देना है, मैं कहूँगा सबसे पहले एक काम करिए, 21, 20, 19 कोई भी एक पेपर है ना, 22 का पेपर उठाइए और सॉल्व करिए। जैसे अभी कुछ बच्चों ने मुझे बताया सेल्फ स्टडी की थी, कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनको मैथ्स के 3-4 क्वेश्चन भी नहीं बने, इसका मतलब है उनके बेसिक्स की हालत बहुत हिली हुई है। तो आप एक पेपर बिना पढ़े, बिना पढ़े मैं कहूँगा एक पेपर, और वो इम्पीटस की वेबसाइट ये है ना, इस पे मिल जाएगा आपको, impetus gurukul डॉट कॉम पे। आप एक पेपर ईमानदारी से कुछ भी ना पढ़े NIMCET का दीजिए, उससे आपको यह पता चलेगा कि मैं स्टैंड कहां कर रहा हूं और मुझे कहां तक जाना है और उसके लिए मेरा क्या प्लान एक्शन है। एक मुझे पहले पता होना चाहिए कि मैं कहां स्टैंड कर रहा हूं, फिर मुझे कहां तक जाना है और उसके लिए मेरा एक्शन प्लान क्या है। तो आप लोग सबसे पहले एक पेपर, चाहें तो आप लेटेस्ट पेपर ले लीजिए 22 का, ओके। मैं अभी आज तो नहीं, एक मतलब मैं इस 22 या 21 के पेपर का आपको लिंक भी इसमें जोड़ दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आपको प्रीवियस ईयर के पेपर का एक लिंक जोड़ दूंगा, उस लिंक के थ्रू आप क्लिक करिएगा, लिखा होगा नीचे, आपको पेपर मिल, सब नहीं देना है, कोई एक पेपर दीजिएगा और लेटेस्ट देना तो लेटेस्ट दीजिएगा। आप जैसे ही पेपर दें फिर अपने स्कोर को चेक करिए कि आपकी स्टैंडिंग कहां पर है। मैथ्स में 50 में से कितने क्वेश्चन बने, रीजनिंग में कितने बने, कंप्यूटर में और इंग्लिश में, एंड then फिर एक्शन प्लान कि अब मुझे क्या करना है, किस बुक से कैसे पढ़ना है, कितना टाइम दूंगा, क्या करना है। और जो बच्चे सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर में है, अब उसके साथ कैसे मैनेज करें, तो मैं एक बात सबको बोलूंगा, कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं है जो कि कॉलेज के लिए 15 घंटे पढ़ता है। आपको अपने कॉलेज और कॉलेज की पढ़ाई के लिए 6 से 8 घंटे अलग कर दो, 6 से 8 घंटे की नींद कर दो तो भी 8 घंटे बचते हैं। मैं कह रहा हूं 6 घंटे निकाल लो, बस बहुत है। और वीकेंड पे संडे पे ज्यादा टाइम दे दो। तो आप लोग एक प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से ये काम करिए। अब आती है कि हम स्टडी क्या करें, टाइम टेबल क्या होना चाहिए, बेस्ट बुक क्या होना चाहिए। तो बिल्ड योर बेसिक, अगर इस बात पे आपने ध्यान दिया तो आप समझ लो इंडिया का कोई भी एग्जाम निकाल सकते हो। ये session not only for NIMCET, ये जनरल बात कर रहा हूं कि अगर आपने बेसिक्स बिल्ड कर लिए तो आप टफ से टफ प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, कोई पेड़ को अगर आप चाहे तो बड़ा हो जाए तो पत्तियों को पानी नहीं देते, जड़ों को पानी देते हैं। हम क्या करते हैं, फाउंडेशंस पे पानी देते हैं। वही चीज यहां पर अप्लाई होती है कि अगर आप सोचते हो कि आप अच्छे क्वेश्चन कर पाओ, टफ क्वेश्चन कर पाओ, तो उसका पहले बेसिक तो बनाइए। एक बार आपने अगर अच्छे से बेसिक कवर कर लिया, कंसेप्ट बना लिया, तो आपसे सब कुछ बनने लगेगा। प्रॉब्लम ये होती है कि हम बेस ही नहीं बनाते और हम ऊपर की करना चाहते हैं, इसलिए पछताते हैं और फिर बीच में हम परेशान होते हैं और डिस्टर्ब होते हैं, फिर छोड़ देते हैं, हमसे बन नहीं रहा। हर वो बच्चा, जैसे मेरे पास वो बच्चे भी आते हैं जिनका इलेवेंथ ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं है, मैं एक ही बात बोलता हूँ, 6 महीने चुपचाप पढ़ते रहना, 6 महीने के बाद बताना क्या है। 6 महीने बाद उनकी मैथ्स ऐसी होती है कि वो मैथ्स वालों को भी पढ़ा सकते हैं।
पर विदाउट टाइम दिए कैसे पॉसिबल है? हमें पहले इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, एक ऐसा इन्वेस्टमेंट जिससे अच्छा रिजल्ट मिले। तो आपको अपने बेसिक्स बिल्ड करना है, तो आपको कौन-कौन सी बुक्स लेनी है वो बात करता हूं अभी मैं, उस पर भी मैंने बात करी है, है ना। अपने आप को रिवाइज करना है, इवेल्युएट करना है, टेस्टिंग जरूर करते चलना है, ये कुछ बातें हैं। Don't panic, be cool and do not take stress और प्रेशराइज योरसेल्फ, क्योंकि अगर आपने अपने आप को प्रेशराइज किया, स्ट्रेस दिया, कोई फायदा नहीं। आपके माइंड को भी कूल रहना चाहिए, कंट्रोल रहना चाहिए, बॉडी आपकी हेल्दी होना चाहिए, क्योंकि एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जो हेल्दी है वो सब कुछ कर सकता है। अब बात आती है कि आप कैसे करें टाइमली सारी चीजों को, वो मैं बताता हूं। तो सबसे पहले आप बेसिक बिल्ड कैसे करेंगे, आप लोग नोट कर लीजिए। आप उठाइए नाइन्थ की बुक, ठीक है, और नाइन्थ की बुक से number system, polynomial, linear equation in two variable, बहुत ही छोटे टॉपिक है। अगर आपका मैथ्स वीक है तो भी और मैथ्स स्ट्रांग है तो भी ये सेशन जो है वो हर बच्चे के लिए। कई बार बच्चे पूछते हैं सर ये जो आपने बताया हमारा मैथ्स वीक है और मेरे दोस्त का मैथ्स अच्छा है, क्या उसके लिए भी एप्लीकेबल है? मैं कहूंगा सबके लिए एप्लीकेबल है और इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप कौन सी बुक लें कोई दिक्कत नहीं है, एनसीईआरटी ले लें, है ना, या फिर आप आर डी शर्मा ले लीजिए, या फिर आप आर एस अग्रवाल ले लीजिए, जो बुक है। मैं हमेशा एक बात बोलूंगा, बुक मैटर ही नहीं करती। कोई भी बुक ले लें, कोई फॉर्मूला, कोई चीज चेंज नहीं होती, प्रॉब्लम्स बदलती है। पर जो भी बुक लें उसको अच्छे से करें, कंप्लीट करें, टू थ्री टाइम करें। तो आपने सबसे पहले नाइन्थ के ये तीन टॉपिक बेसिक्स कवर करने हैं। फिर लीजिए टेंथ की बुक, उससे करिए polynomial, pair of linear equation, two variable, quadratic equation, arithmetic progression, right. और इसी में टेंथ की बुक में ही आपको ये भी मिल जाएगा, नाइन्थ टेंथ में HCF, LCM, ratio, proportion, percentage, और नाइन्थ टेंथ की बुक से trigonometry, statistics, probability and coordinate geometry. यानी आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक जब तक ना छुएं, जब तक ना छुएं, जब तक कि आप इन टॉपिक को कवर ना कर लें। एक बार फिर सुन लीजिए और लिख लीजिए कि नाइन्थ की बुक से number system, polynomial, linear equation in two variable, tenth की बुक से polynomial, pair of linear equation, quadratic equation, arithmetic progression. और यहां पर HCF, LCF, ratio, proportion, percentage और ट्रिग्नोमेट्री नाइन्थ टेंथ में मिलेगा, स्टैटिस्टिक्स, प्रोबेबिलिटी और कोऑर्डिनेट। कई बार तो नाइन्थ टेंथ के स्टैटिस्टिक्स के क्वेश्चन तक आए हुए हैं। यानी ये टॉपिक करने के बाद ही आप मूव ऑन हो, उसके पहले बिल्कुल मूव ऑन ना हो, बिल्कुल ना हो। ये आप हर एक बच्चे के लिए एप्लीकेबल है, क्योंकि एक बार आपने ये बेस बिल्ड कर लिया तो आपको पता भी नहीं चलेगा, आप हायर लेवल पे आ जाएंगे। अब बात आती है NIMCET के सिलेबस पर। तो मैंने आपको सिलेबस के पहले बताया, और याद रखिए NIMCET के सिलेबस को अगर आप कर रहे हैं तो फिर आप डीयू, सीयूटी, जामिया, इनमें थोड़ा बहुत वेरिएशन होता है, आप इजीली क्रैक कर लेंगे। अगर NIMCET की टॉप लेवल की पढ़ाई से आप कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। तो अब इन टॉपिक के बाद जो मैंने बताया, फिर बोलूंगा, इन टॉपिक के बाद अब आप आइए सिलेबस पर। तो जैसे ही NIMCET के सिलेबस पे आते हैं तो NIMCET का सिलेबस बेसिकली 11th और 12th का मैथ्स है। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है कि सर इसको करने में कितना टाइम लगना चाहिए। इसको करने में आपको हार्डली, हार्डली 10 से 15 डेज लगना चाहिए। अगर आप 11th 12th वाले मैथ्स के स्टूडेंट हैं तो मुझे लगता है 1 वीक भी बहुत है। देखो, जब 9th में थे ना तो 9th की मैथ्स सॉल्व करने में एक साल लगता था, आज नहीं लगेगा। आप 9th की पूरी मैथ्स भी मुश्किल से 10 घंटे में कर सकते हैं। पर अभी मैंने ज्योमेट्री मेंसुरेशन पार्ट को लिया ही नहीं, क्योंकि अभी उसकी एकदम जरूरत नहीं, वो भी लूंगा बाद में। अभी ओरिएंटेशन के हिसाब से बता रहा हूं। तो आपको मैं टाइम लीक भी बता रहा हूं कि 10 से 15 दिन में नॉन मैथ्स, जिनका 11th 12th में मैथ्स नहीं है उनको, और जिनका 11th 12th में मैथ्स है वो लोग 1 वीक में ट्राई करें। फिर भी अगर टाइम लग रहा है तो 15 दिन ले लीजिए, पर बिल्कुल ईमानदारी से 15 दिन दीजिए, दीजिए, ऐसा मत करना कि ना दो। ये 15 दिन देने से आपका एक, क्योंकि क्या होता है, हम जब ग्रेजुएशन में जाते हैं तो हमारा मैथ्स का थोड़ा कनेक्शन कम हो जाता है, भले ही आप मैथ्स वाले हो पर मैथ्स से इंटरेक्शन कम हो जाता है। तो ऐसे में हमारे लिए जरूरी हो जाता है कि हम एक बार अच्छे से अपने सिलेबस को करने से पहले, स्टार्ट करने से पहले एक बेसिक बिल्ड कर लें। तो इन टॉपिक को 10 से 15 दिन करिए, देन उसके बाद आप NIMCET के सिलेबस पे आइए। और सबसे पहले आपको अलजेब्रा कवर करना है। अलजेब्रा में भी जो ऑर्डर मैं दूं, ये तो लाइन से सिलेबस लिखा है, पर जो ऑर्डर मैं दे रहा हूं वही लीजिएगा। पहले करिएगा लॉगरिथमिक, लॉग के बेसिक कंसेप्ट और लॉग की basic property, then quadratic equation, inequalities, उसके बाद प्रोग्रेशन, प्रोग्रेशन के बाद बाइनोमियल थ्योरम, बाइनोमियल थ्योरम के बाद डिटर्मिनेंट, मैट्रिक्स, फिर सेट, फिर परमुटेशन कॉम्बिनेशन, और परमुटेशन कॉम्बिनेशन के बाद ही आप प्रोबेबिलिटी भी कर लें तो अच्छा ही है। ठीक है, परमुटेशन के बाद ही अगर आप प्रोबेबिलिटी कर लें तो बेस्ट है। तो ये एक आप ऑर्डर को फॉलो कर सकते हैं। रिलेशन फंक्शन आप कैलकुलस के साथ करिएगा और कॉम्प्लेक्स नंबर आप स्टार्टिंग में मत करिए क्योंकि इसमें 2D के भी कंसेप्ट लगते हैं, बस इसका बेसिक जरूर देख लीजिएगा। ये मैं हर एक को बता रहा हूं, आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, आपके लिए बहुत यूजफुल है। क्लासरूम में तो मैं इसी ऑर्डर को फॉलो करता हूं तो वो दिक्कत नहीं है। क्लासरूम या टेस्ट सीरीज वाले बच्चों को या सपोज ऑनलाइन वाले बच्चों को यही ऑर्डर फॉलो करना होता है, पर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो आप इसको फॉलो करिए। तो इस तरह से आप अलजेब्रा को कवर करिए और अलजेब्रा को कवर करने में आपको 2 मंथ का टाइम लेना लगना चाहिए। एक टॉपिक को आप 1 वीक में कवर कर सकते हैं, 1 टू 10 डेज में। तो इस तरह से आप 2 मंथ में पूरी अलजेब्रा को फिनिश करिए। देन अलजेब्रा के बाद फिर आप लीजिएगा ट्रिग्नोमेट्री और ऑर्डर यहां रखिएगा, measurement of angle, trigonometry ratio, equation, property of triangle, height and strength, inverse. Inverse 12th का पोर्शन है, अगर कवर ना हो तो छोड़ दीजिएगा और हाइट एंड स्ट्रेंथ को लास्ट में करिएगा।
देखिए मैं छोटी छोटी बातें बता रहा हूं, ध्यान रखिएगा, ये टॉपिक आप कवर करिएगा। इनवर्स छोड़ सकते हैं, कैलकुलस के साथ स्टार्ट कर लेना या बेसिक कर लेना, और हाइट एंड स्ट्रेंथ को आप सबसे लास्ट में करना, बेसिक क्वेश्चन देख लीजिएगा। इसको लगना चाहिए आपको लगभग 45 डेज, मतलब 30 टू 45 डेज, ये एक अप्रोक्सीमेट टाइम लेके चलिए। मैं 6 महीने का एक ऑर्डर देता हूं नॉर्मली कि आप 6 महीने में सिलेबस खत्म करिए और एक बार फिर से अगले 3 से 4 महीने में रिवीजन करिए, क्योंकि देखिए जो पढ़ा है ना, अगर उसका रिवीजन नहीं किया तो सब बेकार हो जाता है। तो ये एक पैटर्न है। देन उसके बाद कैलकुलस पे आइए, इसको आराम से आप टू से टू से टू एंड हाफ मंथ दे सकते हैं। और फंक्शन, वही फंक्शन इधर ये वाला फंक्शन यहां पढ़िए, limit, continuity, differentiability, differentiation, application, indefinite, definite, area under curve, differential equation. करीब करीब two and two and half months इसको दीजिए। एक बार कैलकुलस हो जाए फिर टू डी पे आइए, rectangular, straight line, pair of straight line, circle, conics, parabola, इसको लगेंगे हार्डली 1 मंथ, इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसके बाद आप आइए बेसिक मैथमेटिक्स तो आपने कर लिए, वेक्टर स्टेटिस्टिक्स प्रोबेबिलिटी, इसको और आप मान लीजिए मुश्किल से 15-20 दिन, यानी इस तरह से आप 6 महीने में पूरे सिलेबस को कवर करेंगे। हर रोज के कम से कम आप 3 टू 4 आवर मैथ्स को देने की कोशिश करिए। ऐसा नहीं है कि मैथ्स अकेला करना है, मैथ्स के पैरेलल ये ध्यान रखिए, मैथ्स को 3 से 4 घंटे और रोज कोशिश करिए 1 घंटे कंप्यूटर को केवल सैटरडे के सैटरडे पढ़िए, एवरी सैटरडे 1 आवर या संडे। ये कंप्यूटर के बेसिक टॉपिक्स है, number representation, boolean, number system, logic function. इसके बाद आती है बात क्वांटिटी एप्टीट्यूड की। 1 घंटे 1 आवर रेगुलर आप क्यूए या फिर एलआर को दीजिए, दोनों को नहीं। और इस टॉपिक्स पे वर्क करिए, HCF, LCM, ratio, proportion, percentage, average, problem on edges, profit loss, time work, pipe system, mixture. पर अकाउंट ज्यादा इसमें नहीं आता NIMCET में, पर अदर एग्जाम में आता है, तो ये टॉपिक्स कवर करना है। और ये भी कर सकते हो आप कि एक महीने आपने ये पढ़ा, ये वैसे 2 महीने में हो जाएगा, पैरेलल ही करना है। मैथ्स के पैरेलल आपको कंप्यूटर, क्यूए और एलआर दोनों खत्म करना है और 4 महीने में खत्म करना है। और जैसे जैसे आप कवर करते जाएंगे, जो मैंने ऑर्डर बताया, आप जब इम्पीटस की टेस्ट सीरीज से जुड़ोगे इसी ऑर्डर में टेस्टिंग भी होगी, तो आपका वो एक असेसमेंट होता रहेगा, उससे आपकी रियल पोजीशन पता चलेगी, कहीं कुछ अप डाउन हो रहे होंगे तो तुरंत इंप्रूवमेंट कर सकते हो, राइट। तो इस तरह से आप क्वांटिटी एप्टीट्यूड पढ़ते चलेंगे। क्वांटिटी एप्टीट्यूड क्या, reasoning, coding decoding, blood relation, puzzle test, direction sense, logical Venn diagram, number ranking, ये पूरे टॉपिक्स हैं। इसको 2 महीने दे दीजिए और 2 महीने इसको दे दीजिए।
वन आवर बहुत है, ढाई ढाई महीने भी देंगे तो चलेगा। इस तरह से आप अपने पूरे सिलेबस को कवर कर सकते हैं। ये मैंने वो मास्टर प्लान बताया है जिसको आपने अगर फॉलो किया तो सिक्स मंथ में आप सिलेबस खत्म करेंगे, यानी अभी से लेकर दिसंबर तक, जुलाई से दिसंबर, फिर जनवरी से लेके अप्रैल तक एक बार पूरा रिवीजन करेंगे और मई से एग्जाम के लिए तैयारी करेंगे। पर सिलेबस के साथ साथ आप अपनी टेस्टिंग जरूर करिए, क्योंकि अगर आपने सिलेबस खत्म कर लिया और आपने ये नहीं देखा आप कहां स्टैंड कर रहे हैं तो बाद में इंप्रूवमेंट के बहुत कम गुंजाइश होती है। इसलिए वीकली टेस्ट सीरीज जो है, अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो टेस्ट सीरीज के थ्रू अपना असेसमेंट करते चलिए, और अगर ऑनलाइन या क्लासरूम से जुड़े तो कोई बात ही नहीं है। और इसीलिए मैंने बोला कि अभी भी टाइम है, फिफ्थ जुलाई से जो न्यू बैच है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, या आगे भी बैच स्टार्ट होते रहेंगे। अगर आपकी सेल्फ स्टडी से पढ़ाई हो रही तो ओके, नहीं हो रही हो तो आप एक्शन लेने में देर मत करिए। ये कंप्लीट एक मास्टर प्लान है और मैं श्योर हूं कि अगर आपने इसको फॉलो किया, आपने इस पे ध्यान दिया तो आप एक अच्छा रिजल्ट लेके आएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं। आप अक्सर ये होता है कि कोई भी बच्चा जब भी फेल होता है जबकि वो समय रहते हुए अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट नहीं करता, अदरवाइज वो फेल नहीं हो सकता और पढ़ाई का कभी कोई नुकसान नहीं होता। और not only NIMCET, NIMCET, CUET, Jamia, इन सभी एग्जाम की आप प्रिपरेशन करिए और इस प्लान को फॉलो करिए और समझिए। Thank you and all the best.